हेलो दोस्तो गुड मॉर्निंग सोगत एक और नए व्लॉग में तो दोस्तो मॉर्निंग का समय है और व्लॉग की शिर्वात यहां से हो रही है आज तो बारिश बहुत जम कर आ रहा है बहुत ही मस्त बढ़िया मौसम लगा पड़ा है दोस्तो आपको दिखाती हूं बारिश है इसे बारिश बारिश चैनिल को बना रही है ने ले छोह आ है तो मैंने शोच आ बोहां की रेसिपी मैं आपके साफ चाहरा हूं आप मुझे नहीं पता कौन कैसे बनाता है किस का कैसा है बनाने का तरीका तो मैं आज आपको अपना तरीका बताऊगी कि मैं किस तरह से पोवा बनातीया है शेलिए देखते हैं मेरी कीछन में चलकर तो यहां पर मैंने दो पेच कटकर लिया है हरी मिर्शी कड़ी पता भी साथ में रख लिए दो टमाटर और पोहा को वास करके रखा है काफी लोग दोस्तों सिर्फ कांदे में बनाते हैं टमाटर यूज नहीं करते हैं लेकिन मैं टमाटर यूज करते हूं कि तुम इसे सुख अब इसमें डालेंगे ओईल, अब इसमें जाएगा थोड़ा सा राई, राई बहुत अच्छा लगता है, अब राई थोड़ा अच्छे से चटक जाएगा तो उसमें हम डालेंगे, जो हमने ये कट करके रखा है, ये कांदा, और हरी मिर्छी, और कड़ी पड़ता, जब तक तो थोड़ा चटक ने देते हैं, नहीं तो वो कच्छा कच्छा मूँ में अच्छा नहीं लगता है, तो राई का चटपट चटपट आवाज बंद हो गया है, अब इसमें हम डालेंगे प्याज और ये से निक्स करेंगे, इसका थोड़ा कलर चेंज होने तक इसका कच्छा पन जब तक जाये नहीं कच्छा हम इसे फड़ा पका लेंगे, ज्यादा इसे डार्क राउंड ही नहीं करना है, फड़ा हलका पेंक से जैसे इसका जो कच्छा टेस्ट होना बस वो निकर जाए, जब तक मैं टमाटर को कट कर लेती हूं, तो ये लगबक तो पकी गया है, औ और मैंने यहाँ पर तमाटर भी कट कर लिया है, अब मैं तमाटर को इसमें डाल दूँगी, मैं धर में ऐसा ही खाना मिनाते हूं दोस्तों, एक चीज पकता है, दुफरा चीज कट कर क्यों, पहले से ही कट करके फिर करो ना, फिर बहुत टाइम हो जाता है, बहुत लेत हो और खाना गबनाले अब इसमें थोड़ा सा नमक डालूँगी कि तरह गया इसमें झेल रिट यह द्षी पाउड़र, प्रत Storm everyone, जादा तरह का यूशिक केक पाउडर रहे कोट आशिक तो आखिव हो, विपम से जाधा तह पकेक कट कर ने ढाखिआं आए की घ़ाथा हई ही अब इसे मैं धक्तर रखकर इसे एक-दो मिनिट उले पकने दूंगी ता कि टमाट रचे से गल जाए तो अब भी मैं इसे चेक करते हूं यह गला है कि नहीं टमाट रचे से गलतो गया है टमाटर अच्छे से पूरा देखो आप इसको थोड़ा मैश कर लेते हैं कि कि हमने थोड़ा बड़ा बड़ा पीस करके डाला खाना चला लिया अब इसमें मैं यह सारे पोहे डाल दूंगी अब कर राज़ा है अबड़े शुम आपे टो है अबड़ा आप नहीं व कर्ड़़ा नहीं सारा में अच्छ से मिक्स कर लिया है. अर हम घंिया कटकर कर के रहा था यह अच्छ करके भी डल के मिक्स कर लोगी इसे अभी धकन लगा कर दो तीर मिनिन ले खोड दो ढूम, नहयीं मेरी ताकि यह थीव थोड़ा आप झालए हलो रियांच क्या कर ला है यह देखो गाइज रियांच पूरे मुसंभी को लेकर कैसे फैला कर सो रहा है आज रियांच का छुट्टी है आज रियांच घर पे है अज क्या है रियांच आपका होलीडे हां पार्टी कल किया पार्टी उटके बताओ दर गईस को बताओ कल क्या किया आज पानी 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 किदर है पानी पानी इसकुल में से चड़ा दा गाना कार्टी किया आप लोगों ने हां टिंकल पेल टिंकल पेल टिंकल टूं टूं कौन खाएगा जेली ये कौन खाएगा कौन खाएगा ये बे कौन बे बे कौन है ए ए दे मेरा दे ए ए मेरा दे ए ए मेरा जेली ये दे तूशन जाओगे चुट्टी है किसने बोला किसने बोला चुट्टी है टीचर ने बाई साब ओ बाई साब क्यों फेक रहा है क्यों फेक रहा है गिर जाएगा गिर जाएगा नो, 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 कलर करोगे और यह जो यहाँ पे कबार फैला के रखा यह कुन उठाएगा हाँ यह ऐसे ही करता है दोस्तों जब घर पे रहता है तो ऐसे ही सब फैला के रखता है छुट्टी वाले दिन इसका यह डबल काम बड़ाने का ठेका लेके रखा है इसने उठाओ यह सब उठाओ उठाओ हाँ उठाओ सब साब उठाओ अभी देखो, यहाँ पे सब फैला के आप बेटके कलरिंग करेगा बेटके आप इसी ही करता है लड़का बहुत तंग करता है यह रियंश कौन तंग करते हैं कौन तंग करते हैं यह देखो किसे आइस को ब्लैक कलर करके रखा है देखो इसको ड्रॉइंग करना बहुत अच्छा लगता है अच्छी बात है यह सब चीजों में ध्यान दे रहा है बहुत अच्छी बात है है न हां और यह देखो का है हलिकप्टर को दे आती राजा को भी देखो शी कितना गंदा कलर किया है देखो बोलू गाइस को बोलू कितना शाण है अच्छा था वो दिखाया और जो गंदा है वो बोलता नहीं क्या कर रहा ऐसे हां क्या कर रहा मम्मा यह देखो गाइस रियां संक कर रहा बात नहीं सुन रहे हैं पहले पानी नहीं आता और यह वाश पेशन गंण खोल के पानी देखो किसे बाहर आ है बताओं बोलू हाँ बोलू गाइस को बोलो हाँ दर देख्के बोलो बोलूँ ब क्वेल किया एा है किया एा है किया झारे किया एा हुआ